जरूर नजर आया कि जैसे नरेंदर मोधी ही लेकर आए हैं राम को उस मंदिर में उन्हों नहीं सारी चीज की है उस श्रे को क्या साई में राम नरेंदर मोधी को श्रे देना चाहिए जो आज कारक्रम हो रहा है उसका श्रे तो जाहिरे कि नरेंदर मोधी जी को ही देना चाहि क्योंकि उन्हीं की कल्पना के हिसाब से सब हो रहा है पिश्जा जी ने भी कहा कि नरेंद्र मोधी के बारे में भी है आज कहे वे अच्छली वो हई है नरेंद्र मोधी जी अब तक एक राजनीतिक निता थे अब उनके समर्थक कहने लगे हैं कि वो ही हमारे शंकराचारी है मतलब वो एक नए रूप में आ रहे हैं नरेंद्र मोधी जी और जो ट्रस्ट है उन्होंने तो ये कहा कि साब वो विश्णू के अवतार है तो आप जिस तरह से अभी 10-12 दिनों से मोधी जी मंदिर मंदिर सब जा रहे थे साउथ इंडिया में और आज वहाँ जा रहे हैं तो वो मुझे लगता है कि जो राजनीति से आगे का कुछ है बियोंड राजनीति क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के लिए जरूरी नहीं था कि एतना सब करते तो वो अपने आप में मतलब वो यह कि राजनीतिक सत्ता तो है ही है वो एक तरह से धार्मिक सत्ता का भी जो है वो क्योंकि अगर धार्मिक पे और लिए धार्मिक कारक्रम होता है तो वो जो हिंदु धार्मिक संस्थाएं हैं सनातन हिंदु धर्म की चाहे वो शंक्राचारे हो या रामानंद संप्रदाय है जिनका वो अस्थार मना जाता है तो उनकी सलाज से और उनकी सहभागीता से होता। बैसिकली मुझे तो यह लग रहा है कि यह जो आरेसेस का एक सांस्कृतिक पुनरुथान का जो उनका कारकाम है। और राश्रपती जी ने अपने चिठी में लिखा है कि यह जो प्राइम मिनिट्टर को कि एक सांस्कृतिक पुनरुथान हो रहा है भारत का। तो जो उनका अपना हिंदुत्यों का विजन है क्योंकि देखे हिंदुत्यों का केवल एक विजन नहीं है। बहुत सारे विजन है अलग-अलग है गादी जी का अलग था बहुत है कबीर दास का अपना अलग था तूसी दास का अलग था तो जो टेडिशनल हिंदुत्यों की सारी संस्थाएं थी आप देखे हैं तूसी दास जी का कोई नाम नहीं ले रहा है जबकि तूसी दास जी की रामान की वज़े से ही कम से कम उत्रों तो मुझे लगता है कि वो अब एक नए कलेवर में मोदी जी अपने को पेश कर रहे हैं कि मैं नेता तो हूँ ही और हिंदुधर्म का रक्षक और मार्गदर्शक भी मैं हूँ वो मतलब एक और चितना मैं समझता हूँ कि ताकत हो सकती थी सरकार के पास या पार्टी के पास या संग के साथ सब उन्होंने जोग दी है और पूरे देश में जिस तरह से जश्न बनाया जा रहा है जिस तरह से लोगों को इन्वाल किया है जगा जगा चावन ले जाके तो मुझे लगता है कि लोगों में उन्होंने राम मंदिर के बियाउन कुछ अपेक्षाएं जागरित कर दी हैं अब उस दिशा में वो कितना जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे मुझे लगता है जैसे जैसे राजनीतिक शक्ति उनको मिलेगी वो होगा चुँकि देखे इसमें कोई कहने की बात नहीं कि जो राष्टि स्वें सेवक संग है जिसके एक शाका है बीजेपी उनका बड़ा विजन तो हिंदू राष्ट्र का है और उस लिहाज से वो अलग-अलग संस्थाओं को अलग-अलग लोगों को उन्होंने काम बा है पास पूरा समर्थन नहीं है जब पूरा समर्थन होगा तब हम उसमें करेंगे इसलिए उन्होंने एजनले से बाहर रग दिया था जो तीन वी वाजित मुद्दे थे धारा 370 और कौमन से विलकोर राम मंदेर अभी वीज्वास में जो दिख रहे है मोहन भागवत भी मह थी तब बहुत कॉंशिसली उन्होंने यह डिसाइड किया था कि हम अलग रहेंगे संग से हम अलग रहेंगे पार्टी अलग होगी हाला कि चाहिए वो अलग बात है कि उन्हीं हो कई भी नकर पीछे नहीं हो लेकिन जो एक कॉंशिस दिसीजन था 1980 में वह 2024 में अभी उनको क कोई इस चीज़ के ज़रुत नहीं है कि हम अपने को अलग दिखाए क्योंकि हो दोनों उधर उसके लिए बैठे ही हैं तब दिखिए गांधी वादिये समाजवाद का इसलिए उन्होंने कहा था कि उनको कॉलीशन चाहिए था और लोगों से आप देखे ना जैसे 1977 में भी उसके बाद उनको तमाम दलों का सहयोग चाहिए था तो जाहिर है कि वो प्योर्ली हिंदुराश्टर की बात उस समय नहीं कह सकते थे तो वो स्टेप बाई स्टेप और अलग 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 लोगों को अलग अलग रोल है जैसे रामंदिर आंदोलन में आप 6 दिसंबर को ही द ली और जब मस्जिद गिर गई शाम को तो सभी ने ये कहना शुरू किया कि साहब बहुत दुखाद हुआ शर्मनाक हुआ हम नहीं चाहते थे उनके रिटेन वक्त पर उतिन हमको मिले थे आयुद्या में मैं था रमाशंकर अगनी होतिर जी ने दिया था लेकिन जब बात मे उन्होंने देखा कि मैं उनके समर्थक तो खुश है तो फिर क्रेडिट लेने लगे और फिर पार्लेमेन में देखा कि वैसा है तो वाजपे जी ने वहाँ फिर कहा कि साहब जो हुआ गलत हुआ तो सबके अलग-अलग डायलोग लिखे हैं तो स्क्रिप्ट राइटिंग इतनी मिलती है अब खास करके आगले चुनाओं में क्योंकि उनको फुल मिजारिटी इससे केवल काम नहीं चलेगा समिधान में जो मौलिक संशोधन करना चाहते हैं उसके लिए राजनीतिक ताकत